दोस्तो अज गुल्ली बुली अपने जीप को रिपेर कर रहे हैं क्योंकि पिछले बर जेसन ने जीप को ठोक के खराप कर दिया था पिछले दो दिन तो जीप ठीक से चली लेकिन फिर तीसरे दिन ही जीप बंद हो गई इसलिए ये दोनों लगे हुए हैं जीप को रिपेर करने में गुल्ली जीप को बाहर से देख रहा है और बुल्ली नीचे जीप के अंदर घुसके रिपेर कर रहा है तभी गुल्ली बोलता है कि बुल्ली जीप को अच्छे से रिपेर करो और जो तुम्हारे बगल में जो बोल्ट है उसे अच्छे से लगा कर टाइट करो क्योंकि वो बोल्ट इंजन का है और वो बोल्ट अगर ठीक से नहीं लगा तो पेट्रॉल लीक करने लगेगा गुली की बाते को सुनकर बुली अच्छे से बोल्ट को लगाने लगता है लेकिन ये क्या मिश्टर मीट के ट्रक गुली बुली की घर में क्या कर रही है असल में मिश्टर मीट और जेसन जिन्दा तो है नहीं अब दोनों मर चुके हैं और गुली बुली अपनी जीब की भरपाई के लिए उसके ट्रक को ही अपने घर में रख लिये हैं और तब से मिश्टर मीट का घर और ट्रक दोनों गुली बुली के पास है गुली बुली अपनी जीब को रिपेर करी रहे होते हैं तबी वहाँ पर सौन अपनी खटारा स्कूटर के साथ आ जाता है सायद सौन को मिश्मीट के घर से भी कुछ हिस्सा लेना होगा तबी तो इतनी रात को सौन गुली बुली के घर आया है सौन अपनी स्कूटर को गुली बुली के घर के तरफ मोडता है और अंदर जाके स्कूटर को रोक देता है उसके बाद सौन वहाँ पर स्कूटर से उतरता है और स्कूटर को खड़ा करने के बाद सौन गुली गुली के पास जाने लगता है गुली के पास पोचते ही सौन गुली को घूरने लगता है गुली सौन को बोलता है कि सौन इतनी रात को तुम यहाँ पर क्या करने आयो ऐसी भी तुम्हें क्या इमर्जेंसी पढ़ गए कि तुम्हें यहाँ तक आना पढ़ा और यह सुनकर सौन बोलता है कि नहीं गुली मुझे कोई इमर्जेंसी नहीं पढ़िये मैं तो बस तुमसे यह पुछने के लिए आया था कि क्या तुम मिश्टर मीट के कवाड़े घर को बेचना चाते हो क्यूंकि मुझे एक बायर मिला है जिसे एक पुराना घर चाहिए और मैंने उसे बोला है कि हमारे पास एक पुराना घर है और वो उसे खरीदने के लिए भी तयार है और अच्छे पैसे भी दे रहा है तुम बोलो अगर तुमें बेचना है तो बताओ ये सुनकर गुली बोलता कि अरे सोन इतनी अच्छे आउफर को मैं मना कैसे कर सकता हूँ बेच दो वो घर ऐसे भी हमारे कोई काम का नहीं है इससे अच्छा होगा कि हम उसे बेची दे इस बहाने हमें कुछ पैसे भी मिल जाएंगे पहले तुम ये बताओ कि वो कितने पैसे देनी के लिए तयार है तौन बोलता है कि वो मिस्टर मीट के घर का एकड़ रुपए देनी के लिए तयार है और वो मुझे अपने घर बुलाया है तुम भी चलो मेरे साथ गुल्ली सोन को बोलता है कि ठीके चलो लेकिन रुको मैं पहले बुल्ली को भी बता देता हूँ उसके बाद गुल्ली बुल्ली से बोलता है कि बुल्ली मैं सोन के साथ जा रहा हूँ मिस्टर मीट के घर को बेचने के लिए इसलिए तुम घर के अंदर जाओ जीप को हम बाद में रिपेरिंग सौप में ले जाकर जीप को अच्छे तरीके से रिपेर करा लेंगे उसके बाद गुली सौन के स्कूटर में बैटके वहाँ से निकल जाता है और इधर बुली भी जीप का काम छोड़कर घर के अंदर चला जाता है बुली ये सोच रहा है कि चलो अब थोड़ा अराम करने को मिलेगा और इधर सौन स्कूटर को बहुत ही तेज चला रहा है गुली बोलता है कि सौन इसकूटर को इतनी तेज मच चलाओ नहीं तो एक्सिडेंट हो जाएगा लेकिन सौन गुली की जड़ा भी बात नहीं मानता और स्कूटर को तेज चलाता ही रहता है तभी सौन स्कूटर को सुनसान जंगल में लेकर जाता है जंगल का रास्ता काफी ज्यादा बिहानक लग रहा है क्योंकि यहाँ पर चारो तरफ अंधेरा है और दूर दूर तक कोई भी आदमी दिखाई नहीं दे रहा शाय थी ऐसे ड्राउने जंगल में कोई रहता होगा और स्कूटर को वही पर रोक देता है तभी दोनों स्कूटर से उतरते हैं और आसपास दोनों देखने लगते हैं तभी सौन को एक घर दिखता है और फिर सौन गुली को लेकर उस घर में जाने लगता है गुली सौन के साथ जाते हुए बोलता है कि सौन ये बायर इतनी सुनसान जगा पर रहता है और इसका घर भी काफी जदब पुराना लग रहा है सौन मुझे कुछ गड़बड लग रहा है चलो वापस चलते हैं सौन गुली के बाद को टाल देता है और सौन बोलता है कि डरो मत गुली ये उसी बायर का घर है उसने मुझे वीडियो कॉल भी किया था तुम टेंसन मत लो तुम चलो घर के अंदर और इसके बाद ये दोनों उस घर के पास जाने लगते हैं घर के पास आते ही दोनों उस बायर को इधर उधर देखने लगते है लेकिन उन्हें क्या पता कि इस घर का मालिक पहले से ही मर चुका है और उस घर के मालिक का डेट बॉडी उस पेड़ पर लटका हुआ है इस डेट बोड़ी को देख कर लगता है कि किसी ने इसे बहुत बेरहमी से मारा है लेकिन ऐसा कौन कर सकता है गुली सौन से बोलता है कि सौन मुझे लगता है कि हमें किसी ने बेवकूब बनाया है अगर उसे घर खरीदना होता तो यहाँ पर मौजूद होता तभी सौन गुली से बोलता कि गुली तुम सायर ठीकी कह रहे हो सायर वो पैसे देने की डर से यहां से भाग चुका है चलो यहां से चलते हैं यह दोनों वहां से जाहिरे होते हैं तब ही इन लोगों को कुछ दिखाई देता है और वो इस चीज को देखकर बहुत ही जड़ा डर जाते हैं। अरे ये क्या ये कौन है ये तो बिल्कुल दिखने में सिलेंडर मैन जैसा लग रहा लेकिन इसका नाम है ब्लेंडर मैन, इस सिलेंडर मैन का भाई है। लगता है ब्लेंडर मैन इन लोगों से अपना भाई सिलेंडर मैन की मौत का बदला लेना चाहता है क्योंके गुली और गुली ने ही ब्लेंडर मैन को बाबा की मदद लेकर मरवाया था। ब्लेंडर मैन को देखकर गुली और शौन भी हैरान है और इन्हें समझ में नहीं आ रहा कि आखिर ये कौन है शौन को तो ये देखने में स्लेंडर मैन जैसा लग रहा है लेकिन तबी जिसका डर्था वो ही हुआ Blender Man ने उन दोनों को देख लिया है और वो उन लोगों को मालने के लिए इनके पास आने लगा Blender Man तो बहुत हुस्ते में लग रहा है लगता है कि अब ये गुली और शौन को जान से माल कर ही दम लेगा ब्लेंडर मेन को अपने पास आता देखकर गुली वहां से भागने लगा और शौन भी उनके पीछे पीछे भागने लगा शौन को तो कुछ ज्यादा ही डर लग रहा है जिसकी वज़े से वो तेज नहीं बाग पा रहा है कहीं ये भागते भागते पोटे ना छोड़ दे क्यूंके शौन की पोटे की बद्बू बहुत तेज होती है अगर वो किसी के भी मुग के पास हो तो वो आदमी बिहोश हो जाता है गुली भागता हुआ कहीं छुपने की जगा ढूनने लगा और शौन भी गुली के साथ छुटना चाहता है लेकिन तब ही उन दोनों को रुखना पड़ा और गुली देखता है कि ब्लेंडर में तो नदी में उतर गया है और उनके पास ही आ रहा है और दूसी तरफ शौन देखता है के कोई सड़ी हुई मेल डेड बॉडी पेट से चलांग लगाएकर चलते हुए उन लोगों के पास ही आ रही है और वो देखने में बहुत ज्यादा ड्रावना दिख रहा है और अब ये दोनों हर तरफ से घिरे हुए है अब इनके पास जंगल के अंदर जाने के इलावा कोई और रास्ता नहीं है लेकिन जंगल में खून खुआर जंगली जावर भी हो सकते हैं जो इन्हें मार कर कच्चा ही खा जाएंगे और यदर बॉली भी ये सोचकर परिशान हो रहा है कि आखिर अभी तक गुली और शौन आये क्यों नहीं इतना टाइम थोड़ी लगता है घर बेचने में ये सोचते हुए बॉली घर के बाहर आता है और मन ही मन में सोचता है कि उन दोनों को गए हुए एक घंडा हो चुका है अभी तक वो दोनों वापिस नहीं आये कहीं वो दोनों किसी मुसीबत में तो नहीं फज गए है और इसके बाद बॉली फैसला करता है कि पहले बाबा के घर जाएगा और बाबा के साथ मिलकर गुली और शौन को ढूड़ेगा इसके बाद गुली गुली और सौन को ढूड़ने के लिए बाबा के घर के तरफ बैदल ही जाने लगता है क्योंकि उसकी जीब तो अभी खराब हो चुकी है और बाबा के पास बाइक है और वही दूसरे तरफ सौन को ब्लेंडर में ने पकड़ लिया है और वो सौन को पकड़ कर जोर जोर से हस रहा है ये सब दिवकर गुली बहुत जादा डर जाता है और अगर उसे अपनी जान बचानी है तो उसे जंगल की तरफ जान नहीं होगा जंगल में जाने के अलावा उसके पास कोई और आप्सन भी नहीं है लेकिन जंगल में जंगली जानवर भी हो सकते है थोड़ी देर सोचने के बाद गुली फैसला करता है कि वो जंगल में जाएगा और इसके बाद गुली जंगल की तरफ बढ़ने लगता है गुली को भागता देखकर उस डेट बोडि को बहुत जदा गुस्सा आता है और वो गुली को पकड़ने के लिए दौर लगा देता है थोड़ी देर बाद वो आदमी ये कुची छलांग लगाता है और गुल्ली का एक पैर पकर देता है इसके वज़े से गुल्ली वहीं पर गिर जाता है गुल्ली उस आदमी से अपनी पैर छोड़ाने की बहुत कोशिस करता है लेकिन वो आदमी उसका पैर छोड़ने का नामी ही ले रहा और तभी गुल्ली उससे कहता है चोड़े रहा जाई दे रहा जाई ना होता हुझ पूरे फूर यह सुनकर वह आदमी बोलता है जानी हम तुम्हें नहीं चौड़ेंगे आस तुम्हारा आखरी दिन है और हम तुम्हें लेकर ही जाएंगे गुल्ली बोलता है कहां लेके जईबे हमका तभी वो आदमी बोलता है जैनी तुम्हें तो हम नर्क में ले जाएंगे और वहाँ पर तुम्हारी चमणी उधेल कर पोछा बना देंगे गुल्ली बोलता है छोड़े की नारे कोड़िया ले अब हम तर छुले तुरा भूत नीकला एक लात पढ़ते ही वो दूर जाकर फिका जाता है खत्म बाई बाई टाटा गुल्ली देखकर गुल्ली को रहत मिलती है और वहां से दुम्दुबा कर भाग जाता है और अब यह र अलंग लगा गेता है और वो उपर आ जाता है और तभी उसे काफी तेज गुस्सा आता है और वो जोर जोर से चिलाने लगता है तभी ब्लेंडर मैं मनीमन बोलता है नहीं बचेगा रहे तून Onain बचेगा मेरा एक दूस्त आता ही होगा देखता हूँ तू कहा तक भागत और इधर बुल्ली बावा के घर पर पहुचने ही वाला है और थोड़ी ही दिर में बुल्ली बावा के घर के पास पहुची जाता है घर के पास आते ही बुल्ली बावा के पास जाता है वो देखता है कि बावा घर के बाहर आग जलाकर ध्यान लगाए हुए है बुल्ली सोचता है कि बावा को ध्यान से उठाना ठीक नहीं होगा तभी बावा को पता चल जाता है कि बुल्ली सामने खड़ा हुआ है और तभी बावा उठकर खड़े हो जाते हैं और तभी बावा बुल्ली से पूचते हैं कि क्या हुआ गुल्ली तुम आदी रात को 12 वजे यहाँ पर क्या करने आये हो तुम्हें मुझसे कोई काम है क्या या फिर ऐसे ही आये हो और गुल्ली और सौन कहां पर है वो दोनों ठीक तो है ये सुनकर बुल्ली बावा को सारी बाते बता देता है गुल्ली और सौन को मिश चाहिए उन लोगों ने कहा था कि वो दोनों एक घंटे में आ जाएंगे बुल्ली की बात सुनकर बावा बोलते हैं कि अगर ऐसा है तो तुमने उन्हें ढूनने की कोशिस क्यों नहीं की और तुम यहां पर पैदल क्यों आए हो जीप नहीं थी क्या बुल्ली बोलता है कि नह को ढूनने के लिए यह सुनकर बावा बोलते हैं कि ठीक है तुम मेरे बाइक पर बैठ जाओ हम यहां से निकलते हैं लेकिन तुम पेट्रॉल भरा देना कफी क्योंकि पेट्रॉल कफी जदा महंगा हो गया है तेल भराते भराते मेरा ही तेल निकल चुका है और इसके बाद बावा बाइक पर गुल्ली के साथ बैठ जाते हैं और फिर वो बाइक को स्टार्ट करके वहां से निकल जाते हैं बावा अपने बाइक को काफी जदा ही स्पीड में भागा रहे होते हैं और जल्दवाजी में बावा अपने घर के बाहर जलाए हुए आग को बुझाना ही बूल जाते हैं और इधर गुली भागते भागते काफी दूर तक आ चुका है और वो जंगल में पहुच चुका है और उसे काफी जदर डर भी लग रहा है कि कहें उस पर कोई जंगली जानवर हमला ना कर दे और उसे इस बात की खुसी भी है कि वो ब्लेंडर मैं से बच कर भाग चुका है और अब वो सिधा बावा के पास जाएगा लेकिन तभी गुली को कुछ दिखाई देता है और उसकी सारी खुसी गम में बदल जाती है अरे ये क्या ये कौन है ये तो कोई किलर लग रहा है अरे याद आया ये तो जेब दा किलर है लेकिन ये यहाँ पर क्या कर रहा है कहीं ये गुली को मारने तो नहीं आया है मुझे तो ये लग रहा है कि ये ब्लेंडर मैन का वो दोस्त है इसको blender man ने बुलाया था गुली जेफ दकिलर को सामने देखकर काफी जदर डर चुका है और उसे समझ में नहीं आ रहा है कि अब हो क्या करे लेकिन तभी जेफ दकिलर गुली के पीछे आने लगता है और उसे दोड़ा देता है ये देखकर गुली का फट के हाथ में आ जाता है और वो भी वहाँ से भागने लगता है क्योंकि उसे पता है कि जेफ उसे मार देगा और जेफ के एक हाथ में खंजर है जिससे वो सब को मारता है और वहीं दूसरी तरफ बावा और पुली बाईक सी मिश्टर मीट के घर की तरब पहुच चुके हैं और फिर बावा बाईक को मिश्टर मीट के घर के सामने रोकते हैं और घर देखने लगते हैं क्योंकि इन्हें पता नहीं है कि गुली और सौन तो जंगल में है और तभी बावा बोलते हैं अरे बेटा बुल्ली यहां पे तो कोई भी नहीं दिख रहा है तुम्हें सही से याद तो है कि यहीं Mr. Mead का घर है यह सुनकर बुल्ली बोलता है कि बाबा मुझे याद है यहीं Mr. Mead का घर है और पता नहीं घुल्ली और सोन कहां पर है बाबा आप एक वर अपनी सकतियों से गुल्ली और सोन को ढूणने की कोशिश तो करिये, क्या पता वो दोनों आपको मिल जाए। बावा बोलते हैं कि ठीक है बुल्ली, मैं अभी अपनी सक्तियों से उट दोनों का पता लगाता हूँ। तुम बस सांती बनाय रखना और फिर बावा अपनी सक्तियों से गुल्ली और सोन को ढूणने लगते हैं। लेकिन थोड़ी देर ढूणने के बाद बावा को कुछ भी पता नहीं लगता है। फिर वो बुल्ली से बोलते हैं। मुझे गुल्ली और सोन का कुछ भी नहीं पता चल रहा है बुल्ली। बुल्ली बोलता है। बावा हो सकता है कि वो दोनों जंगल में गए हुए हो। हमें एक बर जंगल में जाकर देख लेना चाहिए आप जंगल के तरब चलिए ये सुनकर बावाबनी पाइक को सौ की स्पीड में जंगल के तरब लेकर जाने लगते हैं और इतर गुली दोबारा ब्लेंडर मैन के पास आ चुका है और वो चारो तरब से घिर चुके हैं और तभी जेफ दकिलर गुली को एक लात मार कर गिरा देता है गुली दूर जाकर गिरता है और बिहोस हो जाता है इसके बाद ब्लेंडर मैन बोलता है कि सही टाइम पर आए हो जेफ अच्छा किया तुम्हें अब क्या चाहिए जेफ पहले तुम ये बताओ ये सुनकर जेफ हस्ते हस्ते बोलता है मुझे कुछ भी नहीं चाहिए बस तुम एक मस्त सी पाटी दे दो क्योंकि पाटी की हुए बहुत दिन हो चुके हैं ब्लेंडर मैन बोलता है कि पाटी तुम मैं दे दूँगा लेकिन पाटी में सराब और चकना कि बिना मजा नहीं आएगा जाओ तुम जाकर सराब और चकना लेकर आओ जेफ द किलर बोलता है सराब और चकना तो इस घर में ही होगा इस आदमी से मांगता हूँ, लेकिन पहले तुम इस मोटू का बिर्यानी बनाओ, मुझे टेस्ट करना है, जेफ की बाते सुनकर, ब्लेंडर मैन बोलता है, बस इतनी सी खुआई से तेरी, मैं अभी इसे मार कर कीमा बिर्यानी बनाता हूँ, तुम बस दारू ले आओ, अभी म नहीं, असल में हुआ कुछ और है, जब ब्लेंडर मैन गुल्ली को कुछ अलने जा रहा था, तो गुल्ली के चारो तरफ एक सील्ड बन जाता है, और उसकी वज़ा से ब्लेंडर मैन का पैर फिसलता है, और वो पानी में गिर कर बिहोस हो जाता है, और ये सब देखकर, गुल्ली के तरफ देख रहे होते हैं, और तभी, इन दोनों को किसी की बाईग की अवाज आने लगती है, तभी ये दोनों पहाले के तरफ मूल कर देखते हैं। अरी ये क्या, ये तो बावा की बाईग है, तो इसका मतलब क्या, बावा यहाँ पर आ चुके है। लेकिन ये तो बावा की बाइक पर गुल्ली आया हुआ है और अगर बावा गुल्ली के साथ नहीं है तो बावा है कहां गुल्ली को देखकर जिब्द किलर बोलता है तुम कौन हो और यहां पर क्या करने आये हो मैं तुम्हें एक चांस देता हूँ तुम यहां से जिन्दा वापस लोट जाओ वरना मैं तुम्हें मार दूँगा यह सुनकर गुल्ली बोलता है मैं गुल्ली का भाई हूँ तुम मुझे मार सकते हो तो मार लेना लेकिन जड़ा पीछे तो देखो तब तुम्हें पता चलेगा इसके बाद जेव दा किलर अपने पीछे देखने लगता है लेकिन उसके पीछे कुछ भी दिखाई नहीं देता फिर वो बोलता है मुझे तो कोई भी दिखाई नहीं दे रहा है आखिर तुम किसकी बात कर रहे हो कहीं वो डर के मारे फाग तो नहीं गया ये सुनकर बुल्ली बोलता है अबे गदे तुम अपने पीछे नहीं बल्की मेरे पीछे देख ये सुनकर जेव को गुसा आजाता है और वो बुल्ली के तरफ उरता है और बोलता है मुझे तो कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा लगता है कि तुम्हारा दो डर के मारे भाग गया है लेकिन मैं नहीं भागूंगा अब मरने के लिए तैयार हो जाओ तुम ये सुनकर बुली बोला फीक है मार लेना तुम लेकिन जड़ा ध्यान से उपर तो देखो फिर पता चलेगा कि कौन है बाप और कौन है बेटा और टेंसन नहीं है कोई बाप यूँकि आ गया है तुम्हारा बाप और तभी जेव दर किलर को कुछ दिखाई देता है और बोलता है ये कौन है देखने में तो बढ़ा मस्त दिख रहा है बाप तो यहां पर आ भी चुके है अब लगता है कि बाबा जेव दा किलर और ब्लेंडर मैं और डूस्टेड पोडी को नहीं छोड़ने वाले योकि बाबा का सूपर एस्टीमोड पहले से ही ओन हो चुका है बाबा थोड़ी देर तक तो जेव की तरफ देखते रहते हैं लेकिन उसके बाद अचानक से बाबा जेव की और भागने लग जाते हैं अब लगता है कि बाबा जेव का काम पहले तमाम करेंगी तब ही बाबा एक उची छलाग लगाते हैं और शीजेव के उपर आकर उसे एक ही बार में मार कर डेर कर देते हैं बाबा की मार खाते ही जेव दा किलर वहीं पर बीहोस हो जाता है इसके बाद बाबा उठकर खड़े हो जाते हैं और उस बेड बाडी जो की सायद उस सेलर की है उसको गुसे से गुढने लगते हैं और अब से मैं इसे सेलर का नाम देता हूँ तो अब से मैं इसे सेलर ही बुलाओंगा और वो सेलर भी बाबा को ही देख रहा होता है इसके बाद वो सेलर बाबा के बोलता है कि तुम जो भी हो यहां से चले जाओ वो अन्ना अंजाम अच्छा नहीं होगा तुम जहवदा किलर को मार के बड़े तीस मार खा मत बनो जब तुम मुझे से लड़ोगे तब तुम्हें पता चलेगा कि मैं क्या चीज हूँ लेकिन जब बाबा उसकी बाते सुनकर नहीं भागते तो उस सेलर को काफी ज़्यादा गुसा आने लगता है और वो बाबा को लास्ट वार्निंग देता है कि अब तुम यहां से नहीं भागे हो अब इसका अंजाम तुम्हें चुकाना पड़ेगा तयार हो जाओ मनने के लिए इसके बाद वो शेलर बाबा वे हमला करने के लिए छलांग लगा देता है और बाबा भी यह देकर कहां रुकने वाले थे उनको भी ज्यादा गुसा आने लगा और वो भी छलांग लगा देते हैं बाबा उसे हवा में ही एक खपर लगा देते हैं इसके बाद बाबा उसे जमीन पे पटक देते हैं इसके बाद वो सेलर भी होश हो जाता है और बाबा उसे देख रहे होते हैं और वहीं दूसरे तरफ शॉन को भी होश आने लगा है और वो उटकर खड़ा हो जाता है इसके बाद शौन अपने सामने बुल्ली को देखता है और शौन बुल्ली के पास भाग कर जाने लगता है बुल्ली के पास आते ही शौन बुल्ली से बाते करने लगता है और इधर स्टैलर को भी होश आने लगता है और वो उठकर बैट जाता है, और वो अजीब तरीके से हिलने लगता है, ये देखता बाबा पर गुशा आने लगता है, इसके बाब बाबा उसके पाज जाते हैं, और उसे उठा कर हवा में ले जाते हैं, बाबा उसकी हवा में हंटी बजा देते हैं, इसके बाबा उसे घु माते हैं और जमीन मिला कर घुसा देते हैं इसके बाद बाबा अपनी जीत का जसन बनाने लगते हैं अब बुल्ली और सौन भी जसन में सामिल हो जाते हैं सबसे जादा मज़ा सौन को आया है लेकिन तभी सौन दूसरी तरफ देखता है और उसकी खुशी गम में बदल जाती ह अखिर इसने ऐसा क्या देख लिया अब बुल्ली विधर जैसे ही देखता है उसकी भी कुशी गम में बदल जाती है अरे ये क्या ये तो ब्लेंडर मैन है जो की उठने की कोशिश कर रहा है साहर इसे होस आने लगा है और ये देखते ही सौन बाबा को बताने लगता है ये बाबा वही है ब्लेंडर मैन जिसने मुझे मारा था और मैं ब्लेंडर मैन दिखाई नहीं देता है इसके बाबा उसे देखने के लिए आगे जाते है और आगे आते ही उसे देखने लगते है बाबा ब्लेंडर मैन को पहली बार देख रहे है और उन्हें ये समझ में नहीं कि आकिर कोई आदमी इतना बड़ा कैसे हो सकता है और इधर blender man भी उठकर खड़ा हो जाता है और वो बाबा को देखकर चिड़ने लग जाता है क्योंकि blender man को पता है कि बाबा ने ही उसकी भाई cylinder man को मारा था और अब ये इनसे बदला लेने वाला है और बाबा भी इसे देखकर हैलाल है क्योंकि ये दिखने में बिल्कुल cylinder man जैसा है और बाबा को भी याद आ चुका है कि ये cylinder man जैसा दिखना है और इसके बाद blender man जोर से चिलाता है और वो काफी ज़्यदा गुसा हो जाता है इसके बाद वो बगल में पड़ी नाओ को उठाता है और अपने पास लाता है वो जैसे ही नाओ को अपने पास लाता है वो नाओ से बाबा पर हमला करने लग जाता है वो नाओ को फेखकर बाबा के उपर फेखता है और इधर भाबा को भी समझ बेहा चुका है कि वो कितना टाकतवर है इसके बाद भाबा अपने आपको बचाने के लिए एक सिल्ड बनाते हैं और वो सिल्ड इतना मर्बूत होता है कि वो नाव जैसे ही उस सिल्ड से तक्लाता है वो चुकना स्कूर हो जाता है और उसके तुपड़े जमीन पर गायब हो जाते हैं इसके बाद बाबा अपनी शेल्ड को अताते है बाबा की ये ताकट देखकर ब्लेंडर मैं चिडवें लग जाता है और वो दुबारा जोक्स चिलाता है और बहुत ही ज़्यादा गुशा हो जाता है और उसका गुशा अप साथवे अस्मान पर पहुँच चुका है इसके बाद blender man भी अपनी सक्तियों को एक खटा करने लग जाता है और वो अपनी सक्तियों को एक जगा एक खटा करकर बाबा के उपपर एक जोरदार लेजर भीन का हमला करता है और बाबा भी ये देखकर समझ चुके हैं कि blender man बहुत ज़्यादा powerful है इसके बाद बाबा भी अपनी सक्तियों को एक खटा करने लग जाते हैं और तभी बुली औसान भी बाबा की तरफ देखते हैं लेकिन वो लोग डर जाते हैं कहीं बाबा के साथ को फोट हो नहीं किया आखर ऐसा भी क्या हो गया इसे देखकर बुली औसान डर चुके हैं अरो यह क्या यह तो बाबा ने भी अपनी सक्तियों को एक्टिवेट कर लिया है जो कि काभी जैना खटरनाक लग रहा है लेकिन लेटर में बाबा पर फिर्जी भारी परड़ा होता है इन दोनों की सक्तियों के बहुत जोरदार विजमी करते हैं और इसे पूरा भुकम पारा होता है चुकि यह सक्तियों काभी अगया तामदिवार है और इन दोनों माते भोल बुरुवने का दाम नहीं दे रहा है चाहाए यह ब्लेंडर मैन हो या तिर बाबा लेकिन नवी, ब्लेंडर मैन की सक्थिये फोरी कंजोर पाने लग जाती है लेकिन इसके बाद मंदर में और सक्थियों लगाता है बाबा की सक्थिये कंजोर पाने लग जाती है और इसके ब्लेंडर में इसक्थिये कंजोर रहती है अपिसे बाबा की होती है से ही चलता रहता है इसले का नाम नहीं ये बता हाना है है कि कोAudi ये अलकर हुआ यह लेकिन तभी बाबा अपनी फूरी सकतिय को ब्लेंडर मैं के उपब भोग देते हैं जिशे ब्लेंडर मैं की सकतिया कमजोर पढ़ने लगती है और तभी देखते ही देखते हैं उसकी इसके बाबा अपनी लेजर की शक्तियों को वाफस लेते हैं और उसे बंद कर देते हैं और तभी गुली को भी होस आने लगता है और उसका शेल्ड भी हट जाता है इसके बाद गुली उठकर खड़ा हो जाता है और बाबा उसे देखने लगते हैं और गुली भी बाबा कोई देख रहा होता है इसके बाबा गुली से पुछते हैं कि गुली क्या तो मुझे यह बत बाबा को सारी बाइबात बताने लगता है कि सतरा से 65 और यहां पर कषरेचने के लिए लेकिन यहां पर कुछ और ही होनी लगा इसके पहले कि गली की बाती बता पाता है जैवसदा कि Judaism कlen को भी होशाने लगता है और वो भी उटकर खड़ा हो जाता है लेकिन वो जैसे ही बाबा को देखता है वो वहाँ से दुम दबा के भागने लगता है क्योंकि उसे पता चल चुका है कि बाबा कितने ज़्यादा खदरनाक है और कितने ज़्यादा पारफुल भी है जेफ दा किलर अपनी दुम दबा कर जान बचा कर भाग रहा होता है कि किसी तरह उसकी जान बच जा है और बाबा भी ये देख लेते हैं इसके बाबा गुली से बोलते हैं कि गुली तुम बुली और सौन तीनों जाकर गाड़ी का इंतजाम करो और गाड़ी को मेरे पास ले आना मैं जा रहा हूं उसे पकड़ने इतना बोलकर बाबा जैफ का पीशा करने लग जाते हैं लगता है कि बाबा जैफ को नहीं छोड़ने वाले और इधर गुल्ली और सौन भी गुल्ली के पास आकर खड़े हो चुके हैं अब बुल्ली अपनी गाड़ी को लाकर वही पर खड़ा कर दिया है और ये तीनों आपस में बाते कर रहे होते हैं लेकिन अभी बुल्ली बोलता है कि तुम लोग हम बाते करना बन करो अब चलो बाबा के पास क्योंकि बाबा ने हमें बोला है इसके बाद दाबा जेब से बोलते हैं कि आज के बाद गुल्डी बुल्ई या किसी को भी मानने कर कोशिज मत करना वरना अनजाम बुरा होगा तेरा इसके बाद ये सब लोग वहाँ से निकल जाते हैं तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आये तो इस वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करना हो बैल ऐकन दमाना ना भूले और अगर आपको पसंद नहीं है तो इस राइजी कर दिजेगा वीडियो को ठैक्स पर वाचिंग मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में